नमस्कार दोस्तों मैं बैद सौनबीर सिंग अपने चनल बैद कुंगा आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों हमेशा की तरह मैं फिर आपके लिए एक जड़ी बूटी लेकाया हूँ जिसे आप सभी जानते होंगे यद नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो के म में आता है वो मैं आपको बताऊंगा और दोस्तों जिन लोगों के अस्तमा है सांस की परिशानी है या फिर जल्दी सर्दी हो जाती है उनके लिए सत्यानासी का काड़ा बहुती लावदायक साबित होता है और दोस्तों इसकी एक गोली बनाने का तरीका बताऊंगा जो के आपने एक महीने लगाता ले ली जिनके दमा सांस या फिर बलगम जादा बनता है या सांस लेने में दिक्कत है तो दोस्तों बहुती लाव कारी साबित होंगी तो दोस्तों वो गोली कैसे बनानी है किस तरीके से बनानी है उसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होग कि इनका रस करीब 500 ml या फिर 500 ग्राम बजन के इसाब से निकले अब दोस्तों कोई लोहे की कडाई में आप इसको मद्धी आग पर तब तक गरम करते रहें और चलाते रहें इसको किसी लकड़ी का कर्सी बना लें उससे चलाते रहें अब दोस्तों यह जब आपको गाडा सा हो जाए एक दम रब्डी जैसा आपको दिखने लगेगा तब इसमें आपको पुराना गुड़ आपको मिल जाएगा किसी पंसारी से वो लेंगे तो वो आपको दे देगा पुराना गोड़ आपको 60 ग्राम इसमें डाल देना है और दोस्तो वहीं से राल मिलेगी राल पीस करके आपको इसमें 20 ग्राम मिला देनी है दोस्तो एक बात का ध्यान देना है राल आपको इतनी महीन पीस लेनी है जैसे कि हाथ से फिसले राल को अच्छे से मिलाने के बाद कड़ाई को नीचे उतार लें अब इसको ठंडा होने दें जब यह ठंडा हो जाए तो दोस्तो मटर के आकार की गोलियां बना करके रख लें अब यह गोली आपको दिन में तीनवा लेनी है गाय के दूद से या गरम जल से एक गोली सुबह, दुपर और साम को एक बात का मेसेज द्यान दे यह गोली आपको गुनगुने पानी से लेनी है दोस्तो आज के लिए वस इतना ही आशा करता हूं मेरे द्वारा दी की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदे आपको अच्छी लेगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सेयर करें तो जोस्तों सभी साथ में बोलें, ओम नमस्षिवाज, जै भोलेनात, बोलेनात, सदेव, आप लोगों पर कृपाप बनाए रखें जै श्री श्याम